हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपको बताऊँगा डेयरी जैसा नरम मुलायम पनीर घर पर कैसे बनाएँ। ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताऊँगा जिससे आप ये पनीर बना के तैयार करेंगे ना तो मार्केट जैसे पनीर से भी अच्छा टेस्टी और सॉफ्ट बनेगा। और मेन बात क्या है कि आप इस पनीर को सिर्फ़ और सिर्फ़ एक घंटे में बना के तैयार कर सकते हैं और एक घंटे के बाद आप इसको खा भी सकते हैं। और इसी पनीर से मैं आपको बिना प्याज और लहसुन के मटर पनीर बनाना भी सिखाऊँगा, जिसे आप सिर्फ़ और सिर्फ़ पंद्रह मिनट में बना सकते हैं और होटल और रेस्टोरेंट जैसा इसमें टेस्ट भी ला सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पनीर बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने चार किलो दूध लिया है, फुल फैट दूध का यूज़ कर रहा हूँ। तो आप जब भी पनीर बनाएँ, फुल फैट दूध का यूज़ करें, उसमें पनीर की क्वांटिटी ज़्यादा निकलती है। तो मैंने यहाँ पे भैंस के दूध का यूज़ किया है। और अगर आप पैकेट वाले दूध का यूज़ करें तो उसमें भी आपने ज़्यादा फैट वाले दूध का यूज़ करना है। अब यहाँ पे मैंने एक पतीला लिया है, उसमें दो कप पानी ऐड किया। पानी क्यों डाला? जब भी हम दूध बॉईल करते हैं थोड़ा सा पानी उसमें ज़रूर डालना है। इससे क्या होता है, दूध ना पतीले के नीचे चिपकता नहीं है, दूध जलता नहीं है। इसके बाद आपने सारे का सारा दूध जो है पतीले में डाल देना है। अब आपने गैस की फ्लेम हाई रखनी है और हाई फ्लेम में दूध को तब तक पकाना है जब तक दूध में प्रॉपर बॉयल ना आ जाए। तो बीच बीच में आपने पलटा इसमें चलाते रहना है और चेक भी करते रहना है ताकि दूध जो है जले ना। वैसे तो पानी डाला है, जलने का कोई चांस नहीं होता है, फिर भी आप इसमें पलटा चलाते रहिए। और ये देखिए, जैसे दूध में यहाँ पे बॉयल आना शुरू हो जाएगा, इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम कर देनी है ताकि दूध जो है वो बाहर ना आए पतीले से। और जब भी दूध में बॉयल आना शुरू होता है ना, पानी का गिलास आपने पास में ही रखना होता है। कई बार दूध एकदम स्पीड से बाहर आता है, कभी भी दूध स्पीड से बाहर आना शुरू हो जाए ना तो जल्दी से आप उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, दूध बाहर नहीं आएगा। तो देखिए बॉयल आ चुका है, इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। अब यहाँ पे मैंने देखिए दो चम्मच विनेगर लिया है, विनेगर से दूध को फाड़ सकते हैं। इसके साथ में यहाँ पे मैंने देखिए नींबू का रस लिया है, तो दो नींबू का रस निकाला था, एक बड़ा चम्मच भर के देखिए नींबू का रस है। और इसके साथ में टाटरी ली है, टाटरी से भी दूध को फाड़ा जा सकता है। हलवाई लोग ज़्यादातर टाटरी का यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे देखिए टाटरी का यूज़ भी आप कर सकते हैं। और घर में हमारे पास केवल नींबू विनेगर कुछ नहीं होता है तो आप दही से भी दूध को फाड़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच दही लिया है, तो मैं यहाँ पे विनेगर और नींबू से दूध को फाड़ के दिखाऊँगा आपको। दोनों का यूज़ कर रहा हूँ। आपके पास अगर एक ही हो विनेगर या नींबू तो आप दोनों में से एक का यूज़ कर सकते हैं। देखिए इनमें मैंने पानी डाल दिया, थोड़ा सा इनको मैंने पतला कर लिया है। और इसके साथ में आपको मफलिंग क्लोथ चाहिए होगा, सूती कपड़ा का यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह का एक कपड़ा होता है, ये कपड़े की शॉप में आराम से मिल जाता है। तो एक आपने ऐसा कपड़ा ले लेना है और इस कपड़े को आपने दूध फाड़ने से पहले ना किसी पतीले या बाउल में सेट कर लेना है। देखिए इस तरह से सेट कर लीजिए, क्योंकि जब हम दूध फाड़ेंगे ना तो उसको जल्दी से पलटी करना पड़ता है। और दूध को बॉयल होने के बाद मैंने 10 मिनट तक ठंडा कर लिया है। इतना गर्म होना चाहिए कि आपकी उंगली इसमें थोड़ी सी जलनी चाहिए। अब पता कैसे चलेगा कि दूध फाड़ने के टेम्परेचर में है? देखिए थोड़ा सा दूध लेने आपने लेडल में और इसमें थोड़ा सा विनेगर ऐड कीजिए, पानी में मिक्स करके विनेगर रखा था इसको मिक्स कीजिए। देखिए दाने बन रहे हैं इसमें तो इस तरह सा पतला दाना बनना चाहिए, ज़्यादा मोटे मोटे लम्स नहीं बनने चाहिए उसके। ऐसा पतला दाना बनेगा, आपका पनीर अच्छा सॉफ्ट भी बनेगा अच्छा टेस्टी भी बनेगा। और इसका देखिए मैंने फटा हुआ दूध इसमें डाल दिया है। सारे का सारा विनेगर एक बार में मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ। धीरे धीरे आपने इसमें पलटा चलाते रहना है, ज़्यादा घुमाने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग ज़्यादातर गलती क्या करते हैं गर्म गर्म दूध फाड़ देते हैं, पनीर हार्ड हो जाता है। और जो नींबू रखा था पानी में घोल के, उसको भी आपने इस तरह से डाल देना है। अगर आपने प्योर नींबू का यूज़ करना हो तो लगभग तीन बड़े चम्मच यूज़ कीजिए। और अगर आपने प्योर विनेगर का यूज़ करना है तो आपको पाँच बड़े चम्मच यूज़ करने पड़ेंगे चार किलो दूध फाड़ने के लिए। और ये देखिए, हमारा दूध अच्छी तरह से यहाँ पे फट चुका है, पानी अलग हो चुका है और जो दूध है उसका दाना अलग हो चुका है। इसके बाद आपने इसको छान लेना है कपड़े के अंदर और बड़ा सा तभी मैंने पहले बोला था कि गहरे से बर्तन में आपने इसको लगा के रखना है कपड़े को, ताकि जितना भी इसमें पानी रहेगा ना पनीर का तो वो सारे का सारा पानी दूसरे बर्तन में अच्छे से आ जाए। तो ये देखिए सारा फटा हुआ दूध जो मैंने यहाँ पे छान दिया है, इसके बाद आपने क्या करना है, ये जो कपड़ा है ना, इसके आपने चारों कोनों को ना पकड़ लेना है इकट्ठा करके। ये देखिए इस तरह से चारों कोनों को पकड़ लीजिए और जो पनीर इसमें बना है ना, उसको आपने इकट्ठा कर लेना है इस तरह से और इसका जो पानी है ना, उसको आपने अच्छी तरह से निकलने देना है। इसके बाद आपने क्या करना है, एक दो बार आपने ना इस गर्म पानी के अंदर इस पनीर को डुबोना है। इससे क्या होगा, पनीर अच्छी तरह से सेट हो जाएगा और कपड़े के ऊपर अच्छी तरह से गांठ लगा दीजिए ताकि ये खुले ना, इस तरह से बाँध दीजिए। इस प्रोसेस को आपने थोड़ा सा ना जल्दी जल्दी करना है, आराम से नहीं करना है। जो पनीर है ठंडा नहीं होना चाहिए। इस पानी का यूज आप कड़ी वगैरह बनाने के लिए कर सकते हैं या नेक्स्ट टाइम पनीर बनाना उसके लिए कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से कपड़े को घुमा दीजिए। घुमाने के बाद आपने इसको ना परात के ऊपर रख देना है। परात को आपने उल्टा करके रखना है और इस पनीर को इस तरह से रख दीजिए। और जो गांठ वाली साइड है वो आपने नीचे को करनी है, जो प्लेन साइड है वो आपने ऊपर को करनी है इस तरह से। और गांठ आपने थोड़ी बाहर निकाल के रखनी है, नहीं तो इसका ना निशान पड़ जाता है। और इसके बाद आपने इसके ऊपर कम से कम दस किलो वेट रखना है। मैंने अब पानी का कंटेनर रखा है कितनी देर के लिए, कम से कम तीन से चार मिनट के लिए। इससे क्या होगा, तीन से चार मिनट पनीर अच्छी तरह से सेट हो जाएगा, शेप में आ जाएगा। और इसके बाद आपने कोई भी एक ट्रे लेनी है, उसको आपने पनीर के ऊपर रख देना है और इसके ऊपर आपने पानी से भरा हुआ कोई बर्तन रख देना है या फिर आप दो से तीन ईंटें रख दीजिए, मतलब वेट होना चाहिए। कम से कम आधे घंटे तक आपने इसी तरह से इसको रखे रखना है। आधे घंटे तक आप इसको रखेंगे, आपका पनीर आधे घंटे में ही सेट हो जाएगा। और ये देखिए मुझे यहाँ पे तीस मिनट हो चुके हैं इसको रखे हुए। और इसके बाद हम बॉल हटाते हैं, ट्रे को भी हटा देना है। और इस तरह से आप दबा के देख लीजिए आपका पनीर अच्छे से सेट हुआ है नहीं हुआ है। वैसे तो इतनी देर में अच्छी तरह से पनीर सेट हो जाता है। इसके बाद आपने कपड़े की गांठ खोल देनी है और इस पनीर की जो सिल्ली है उसको आपने बाहर निकाल देना है। तो ये देखिए आपको दिखाता हूँ कितना अच्छे से हमारा पनीर सेट हुआ है। तो किस तरह से आप ये पनीर बना के तैयार कर सकते हैं। अब इसके बाद आपने क्या करना है, अभी हमारा प्रोसेस पूरा नहीं हुआ है। पनीर को आपने ना अभी पानी में डाल के रखना है कम से कम 20 मिनट तक। तो ठंडे पानी में डाल के रखिए। देखिए मैंने आइस रखी है, आप फ्रिज का पानी यूज कर सकते हैं इसको रखने के लिए। और कम से कम 20 मिनट तक आपने इसी पानी में छोड़ देना है। 20 मिनट तक आप इसको इस पानी में छोड़ेंगे, आपका पनीर जैसे मार्केट में पनीर बनता है ना, वैसा ही बन जाएगा। ये देखिए, हो गया ना सेट। तो इस तरह से आज के आप पनीर बना के देखिए, बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। देखिए, काट के भी दिखाता हूँ, वही पनीर यूज़ किया है, कोई एक्स्ट्रा पनीर शॉप से खरीद के नहीं मैं लाया हूँ। और ये देखिए, कटिंग आपने इस तरह से इसकी कर लेनी है, छोटे बड़े पीसीज आप इसके काट सकते हैं। अब इसकी हम सब्जी बनाएँगे बिना प्याज और लहसुन के। तीन टमाटर लिए हैं, दस से बार आपने काजू लेने हैं, उनको आधा घंटा पहले गर्म पानी में भिगो के रख देना है ताकि वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। टमाटरों को आपने रफली काट के मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल देना है। इसके साथ में काजू भी डाल देते हैं और साथ में आपने थोड़ी सी देगी मिर्च पाउडर, कश्मीरी मिर्च पाउडर ऐड करना है और इन सबको आप पीस लीजिए, एकदम फाइन पेस्ट बना लीजिए। अब बहुत सारे कमेंट्स आते हैं काजू क्यों डालते हैं, काजू में तो डालते हैं ताकि टमाटरों का जो खट्टा टेस्ट है ना वो कम हो जाए। तो ये देखिए इस तरह से फाइन पेस्ट बना लेना आपने। यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, एक से डेढ़ बड़े चम्मच उसमें ऑयल ऐड करेंगे, साथ में एक तेज पत्ता, एक टुकड़ा आपने इसमें जावित्री ऐड करनी है और इसके साथ में बारीक कटा हुआ अदरक और साथ में हरी मिर्च ऐड करनी है। अगर आप अदरक भी नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और अदरक और हरी मिर्च को थोड़ा सा पका लीजिए। इसके बाद आपने थोड़ा सा इसमें देगी मिर्च पाउडर ऐड करना है, एक चम्मच आप इसमें धनिया पाउडर, आधा चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर और थोड़ी सी आपने इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड करनी है। गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। ऑयल के टेम्परेचर से मसालों को थोड़ा सा पका लीजिए और थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड किया है। और क्या देखिए मसाले हमारे थोड़े से ऑयल के साथ पक चुके हैं। इसके बाद आपने इसमें टमाटर और काजू का पेस्ट ऐड कर देना है। थोड़ा पेस्ट ग्राइंडर जार से चिपका रह जाएगा, थोड़ा सा पानी डालिए और उसको भी आपने साथ में डाल देना है। ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है क्योंकि अभी हमने टमाटरों को अच्छी तरह से पकाना है, तभी टमाटरों का कच्चा टेस्ट खत्म हो पाएगा। क्या देखिए बॉयल आ चुका है। इसके बाद आपने इसमें नमक भी ऐड कर देना है, तो आधा चम्मच आप इसमें नमक डाल दीजिए और साथ में थोड़ी सी चीनी डालनी है ताकि जो टमाटर में हल्का खट्टा टेस्ट रह भी जाता है ना उसका भी पता ना चले। तो थोड़ी सी चीनी का यूज़ करना है आपने और इनको मिक्स करके ऊपर से कवर कर दीजिए। चार से पाँच मिनट तक आप इसको पकने दीजिए मीडियम फ्लेम में और बीच बीच में आपने पलटा चलाते भी रहना है ताकि ये नीचे ना लगे। तो ये देखिए ऑयल छोड़ दिया ग्रेवी ने और हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छी तरह से पक चुकी है। तो इस तरह से आप ये इंस्टेंट ग्रेवी बना के तैयार कर सकते हैं बिना प्याज और लहसुन के। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसमें। आधा कप आपने इसमें पानी ऐड कर देना है। जब ग्रेवी पक जाती है तब आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि पकने के बाद ग्रेवी में जो टमाटरों का कच्चा टेस्ट है वो तो खत्म हो गया है। तो इसके बाद पानी डालेंगे, इसका अपना टेस्ट बना रहेगा। ऊपर से कवर कर दीजिए। दो मिनट तक आप इसको लो फ्लेम में पकने दीजिए। यहाँ मैंने पैन लिया है, दो क्यूब मैंने इसमें बटर के ऐड किए हैं, एक छोटा चम्मच मैंने साथ में ऑयल भी डाला था। जैसे आपका बटर अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो जाएगा, इसके बाद आपने इसमें कटा हुआ पनीर ऐड कर देना है। तो देखिए मैंने थोड़े से बड़े बड़े पीसेस किए हैं पनीर के, आप छोटे करना चाहें छोटे पीसेस भी कर सकते हैं। गैस की फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम में आपने पनीर को शैलो फ्राई करना शुरू कर देना है। इसके साथ में थोड़ा सा ऊपर से नमक स्प्रिंकल कर दीजिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा देगी मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करना है। इससे ना पनीर के ऊपर एक अच्छा कलर आ जाएगा।
और हाई फ्लेम में ही आपने पनीर को शैलो फ्राई करना है। कितना टाइम लगेगा? तीन से चार मिनट तक आपको पनीर को शैलो फ्राई करना पड़ेगा। इतनी देर में इसमें अच्छा कलर आना शुरू हो जाता है। और ये देखिए, पनीर के बाहर से अच्छा कलर आना यहाँ पे शुरू हो चुका है। इसके साथ में आपने हरे मटर भी ऐड कर देने हैं। और यहाँ पे मैंने फ्रोजन मटर का यूज़ किया। अगर आपके फ्रेश मटर हो, आप उनको बॉयल करके यूज़ कर सकते हैं। मटरों को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा इनको भी शैलो फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए, ज़बरदस्त पनीर में कलर आ चुका है। इसके बाद आपने इस पनीर को ग्रेवी में डाल देना है। और अगर आप बटर कम खाना पसंद करते हैं, आप इसको एक छन्नी में डाल दीजिए ताकि इसमें जो हमने बटर का यूज़ किया वो सारा निकल जाए। फिर आप इसमें पनीर डाल दीजिए ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और एक बात, पनीर को आपने तभी शैलो फ्राई करना है जब आपकी ग्रेवी बन के तैयार हो जाए। अगर आप पनीर को शैलो फ्राई करके।